welding rod आप सबने सुना होगा। welding rods क्या होती है, इसके Sizes कैसे होते हैं, नंबर्स के हिसाब से साइज कैसे निकालते हैं, इस वीडियो में देंगे हम आपको पूरी जानकारी। बने रहिए वीडियो में अंत तक। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel technical Shadab sir में। तो आइएगा देखेंगे स्क्रीन पर हमारे जो Sizes है, आप देख सकते हैं कि 12 नंबर, 10 नंबर, 8 नंबर, 6 नंबर और 4 नंबर, ठीक है। अब इन साइज के हिसाब से हमारे कितनी mm जो हमारी welding electrode की थिकनेस है, जो उसकी मोटाई है, हमारी कितनी होगी। सपोज हमारी कोई 12 नंबर की इलेक्ट्रोड है तो उसकी थिकनेस हमारी 2.5 mm होगी, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसी तरह 10 नंबर की होगी 3.15 या फिर 3.20 भी हो सकती है, ठीक है। 8 नंबर के लिए 4 mm होगी, 6 नंबर के लिए 5 mm होगी और 4 नंबर की इलेक्ट्रोड के लिए 6.30 mm होगी। अब मैंने Sizes क्यों बताए, क्योंकि हम इंडस्ट्री या कहीं भी फैब्रिकेट या कोई भी वर्क करते हुए हम सिर्फ यही कहते हैं कि हमें 12 नंबर की रोड चाहिए, या परचेजिंग करते हुए या यूज करते हुए कि 8 नंबर की रोड इसको यूज करेंगे या यहां पर हम 10 नंबर की रोड यूज करेंगे, ठीक है। अगर 10 नंबर की है तो इसका मतलब हम आराम से निकाल सकते हैं कि हमारी कितने mm की रोड यूज होगी, ठीक है। इसके आगे इनके करंट साइज भी दिए हुए हैं, ठीक है। करंट यानी कि किस इलेक्ट्रोड के लिए, किस नंबर की इलेक्ट्रोड के लिए कितना करंट हमारा कैपेबल होगा, कितना यूज कर सकते हैं, वो आगे दिया है। जैसे 12 नंबर के आगे दिया है हमें 60 से 90, यानी कि 60 टू 90 हमारा जो एम्पियर लोड होगा उतना हम रख सकते हैं। इसी तरह 10 नंबर के लिए 100 से 130 तक रख सकते हैं, ठीक है। ये 80 से भी ले सकते हैं हम, हम डिपेंड करेंगे हमारा जो वर्क क्या है, हम क्या फैब्रिकेट कर रहे हैं, थिकनेस क्या है मटेरियल की जहां पर हमें वेल्ड करना है, ठीक है, वो सब डिपेंड करता है। 8 नंबर के लिए हम 135 से लेके 190 या 200 तक भी ले सकते हैं, ठीक है। 6 नंबर के लिए इसी तरह हम 180 से 250 तक के ले सकते हैं और 4 नंबर की इलेक्ट्रोड के लिए 220 से लेके 330 तक के हम ले सकते हैं। तो ये बेसिक सी जानकारी आज हमने welding electrode की दी है, इसके Sizes बताए हैं और कैसे करंट इसमें यूज किया जाता है वो बताया है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में भी किसका मटेरियल क्या होता है और ये कितने टाइप्स की होती है, कितने टाइप्स का welding होता है, वो सब जानकारी भी हम नेक्स्ट वीडियो में देंगे, ठीक है। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा, अच्छी लगी तो लाइक कर देना, जो चैनल पे नए आए हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और शेयर करना बिल्कुल ना भूले। नेक्स्ट वीडियो में हम technical से रिलेटेड टॉपिक फिर लेके आते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।